सर्दियों में 7 दिन इस तरह से दूध बना करके पी लीजिए, आपके घुटने, कमर, कोहनी, एड़ी, कंधे का दर्द दूर हो जाएगा। खून की कमी जिनको रहती है, अनीमिया की प्रॉब्लम है, वो दूर होगी। शरीर में तंदुरुस्ती आएगी, हष्ट-पुष्ट बनेगा शरीर, वीकनेस, कमज़ोरी, थकान, आलस दूर होगा और साथ ही साथ दिमागी कमज़ोरी या दिमागी थकावट दूर होगी, तनाव दूर होगा, आंखों का चश्मा दूर होगा, आई साइट इम्प्रूव होगी। ये दूध 200 से भी ज़्यादा फ़ायदे वाला है, इसलिए इसे ज़रूर बना करके पीजिए सर्दियों में, आपका शरीर Energy से भर जाएगा। और अगर आपके बाल गिर रहे हैं या स्किन पर ग्लो नहीं है, सर्दियों में स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई और डल हो जाती है, बाल रफ हो जाते हैं, डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, या फिर आपके लिप्स जो हैं वो सूख जाते हैं, तो ये दूध आपको इस चीज़ में भी फ़ायदा करेगा। इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ भी हैं और, और साथ ही साथ आपकी स्किन को भी ये हाइड्रेट करेगा। तो बहुत सारी खूबियां हैं इसमें, ज़रूर मेरे कहने पर एक बार बना करके देखिए। आपके घर में बच्चे, बड़े, बूढ़े सबको पसंद आने वाला है, सबको ये दूध आप दे सकते हो और सर्दियों में आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ाने वाला है। चलिए जल्दी से बताती हूँ इस दूध को कैसे बनाना है और कब पीना है। वेल, इस दूध को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं dates यानी कि khajoor. khajoor सॉफ्ट वाले जो होते हैं वो लें तो और भी ज़्यादा अच्छा है। ये सॉफ्ट khajoor हैं जो कि आसानी से डीसीड हो जाते हैं और बहुत ही जल्दी आपके दूध में मिल जाते हैं। तो यहाँ मैं खजूरों को डीसीड कर रही हूँ। एक ग्लास में आप 4 से 5 khajoor डाल सकते हैं। तो यहाँ मैं 2 ग्लास बना रही हूँ, तो मैंने 8-9 khajoor लिए हैं और इनको मैं डीसीड कर रही हूँ कुछ इस तरीके से। khajoor आयरन का खजाना है, khajoor शक्ति का भंडार है। khajoor आपके शरीर में शर्करा की वैल्यू या ब्लड ग्लूकोज की वैल्यू नहीं बढ़ाता, डायबिटिक लोग भी इसे ले सकते हैं। और khajoor सर्दियों में आपके शरीर को बिल्कुल भी कमज़ोर और वीक नहीं होने देता है, आपकी त्वचा के अंदर मॉइस्चर को बनाता है। इसके ढेरों फ़ायदे हैं, जितनी तारीफ़ करें उतनी कम है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट इंग्रेडिएंट की तरफ, वो है ये तिल। सफ़ेद तिल कैल्शियम और प्रोटीन का ख़जाना है और साथ ही साथ इसमें बहुत सारे मिनरल्स होते हैं जो कि आपके दर्दों को दूर करने के लिए बहुत बहुत अच्छे होते हैं। तो यहाँ मैंने लिए हैं 2 चम्मच सफ़ेद तिल, जितने ग्लास दूध उतने चम्मच तिल आप लेंगे, राइट। नेक्स्ट आप क्या करेंगे, आधा कप दूध लेंगे और ये डी सीडेड khajoor यानी कि dates और तिल को आप इस दूध में सोक करके, भिगो करके रख देंगे तकरीबन आधे घंटे के लिए, राइट। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट की तरफ चलते हैं और वो है बादाम। 10 से 12 बादाम मैंने लिए हैं 2 ग्लास दूध के लिए। इट डिपेंड्स अपॉन यू, जितने ग्लासेस आप दूध बना रहे हैं उतने बादाम आप ले लेंगे और इस तरीके से आप उन्हें छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे।
बादाम में होता है ढेर सारा प्रोटीन और इसमें विटामिन ई होता है जो कि आपके शरीर को तंदुरुस्त बनाता है और आपकी मांसपेशियों को एक्टिव करता है, स्ट्रेंथन करता है। जो khajoor और til हमने दूध में भिगोए थे उनको मिक्सी के जार में डाल करके आप पीस लेंगे, एक बहुत ही बढ़िया पेस्ट बन करके तैयार हो जाएगा। खाने में बड़ा टेस्टी होता है ये पेस्ट और ऐसे भी आप इसे खा सकते हो, राइट। तो ये देखिए पेस्ट बन करके तैयार है। अब आप लेंगे दो ग्लास दूध एक पैन में, उसमें कुछ चीज़ें और हम ऐड करेंगे। फर्स्ट इंग्रेडिएंट जो आप इसमें ऐड करेंगे वो है एक चौथाई दालचीनी। दालचीनी पाउडर आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, साथ ही साथ आपके जोड़ों के लिए बड़ा अच्छा होता है और जिनको डायबिटीज़ है उनके लिए भी दालचीनी बहुत अच्छी होती है, हार्ट पेशेंट्स के लिए भी बहुत अच्छी होती है। आपके शरीर में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाती है दालचीनी और जब ब्लड सर्कुलेशन होता है तो आपके शरीर के हर सेल तक Energy पहुंचती है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आप इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच सौंठ या ड्राई Ginger powder इसको बोलते हैं। Ginger powder यानी कि अदरक का पाउडर क्या करेगा, आपकी नसों की कमज़ोरी को दूर करेगा और साथ ही साथ आपके दिमागी शक्ति और क्षमता को बढ़ाता है। कहीं पर इन्फ्लेमेशन है, सूजन है, उसको दूर करता है सौंठ का पाउडर और सर्दियों में आपके शरीर को गर्मी भी देता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आप इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच haldi पाउडर। हल्दी घर की पिसी हुई होनी चाहिए और हल्दी के जितने फ़ायदे हैं, मतलब आज तो सबको पता है, इम्यूनिटी से लेकर के ग्लो तक बढ़ाती है हल्दी और आपके शरीर को हष्ट-पुष्ट तंदुरुस्त बनाती है। एक चौथाई चम्मच हल्दी डालने के बाद आप इसमें ऐड करेंगे बादाम और इसे एक उबाल आने देंगे। जब उबाल आने लगे तो आप इसमें ये til, दूध और dates का जो सॉल्यूशन है, जो मिक्सचर हमारा जो पेस्ट बन करके तैयार हुआ है, वो हम इसमें डाल देंगे और तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए आप इस दूध को उबालेंगे। सिम गैस पर इसे उबालेंगे, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं होनी चाहिए और तीन से चार मिनट में ही दूध आपका बन करके रेडी हो जाएगा। इसमें चीनी या गुड़ या शक्कर डालने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, इसकी अपनी मिठास है dates की और बहुत बहुत अच्छा टेस्ट है। I am sure आपके घर में सभी इसको लाइक करने वाले हैं और आपसे बार बार कहने वाले हैं कि ये बना करके हमें ज़रूर ज़रूर दीजिए, because ये टेस्टी तो है ही, साथ ही साथ ये आपके शरीर की बहुत सारी प्रॉब्लम्स को दूर करता है। और सर्दियों में तो ख़ास तौर पर जब शरीर को Energy की ज़रूरत होती है, इम्यूनिटी की ज़रूरत होती है और प्रोटीन मिनरल्स की ज़रूरत होती है, तो ये दूध बहुत बहुत अच्छा है और बहुत ही अच्छे से आपके शरीर को तंदुरुस्त बनाता है और बुढ़ापा जल्दी नहीं आने देता है। तो इस sardiya आप भी ये दूध बना करके पीजिए। आप रात को सोने से पहले इसे लेंगे तो इसके फ़ायदे और भी बढ़ जाएंगे, ख़ासतौर पर जिनके सिर में दर्द होता है या जिनको इंसोम्निया की प्रॉब्लम रहती है, जिनको रात को नींद नहीं आती है, ये दूध लेंगे तो नींद अच्छी आने वाली है और शरीर की थकावट पूरी की पूरी दूर करने वाला है ये दूध। चुस्ती फुर्ती को बढ़ाएगा। जैसे कि मैंने पहले बताया, कोई चीनी वगैरह हमने इसमें ऐड नहीं की है तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। बच्चों को दे रहे हैं तो एक कप की क्वांटिटी में दीजिएगा और बड़े ले रहे हैं तो आप 200 ml वाला जो ग्लास होता है वो आप ले सकते हैं। बच्चों को 100 ml से ज़्यादा मत दीजिएगा। तो इस तरीके से आप भी बनाइए और इस Milk को पीजिए। I am sure आपको बहुत फ़ायदे मिलेंगे। कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर कमेंट करके मुझे बताइएगा। लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को, बिकॉज़ जब आप मेरे वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं तो मुझे मिलती है ढेर सारी मोटिवेशन, ढेर सारी इंस्पिरेशन। और साथ ही साथ मेरे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो इसी तरह के हेल्दी फूड रेसिपीज़ देखने के लिए, ब्यूटी एंड हेल्थ रेमेडीज़ देखने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब का रेड बटन है नीचे, जल्दी से उसे दबा दीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा। मैं मिलूंगी आपसे एक बहुत ही अमेजिंग से वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा और खुशियाँ ही बांटिएगा, क्योंकि खुशियाँ बांटने से ही बढ़ती हैं। Bye bye.